Alright, so welcome back again my channel. Last time मैंने एक वीडियो अपलोड किया था iOS keyboard कैसे अपने एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर यूज़ करना है। सो गाइस, बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि उनके अंदर iOS emoji तो वर्क कर ही नहीं रहे, iOS keyboard सही तरीके से वर्क कर रहा है लेकिन iOS emoji बिल्कुल सही तरीके से वर्क नहीं कर रहे। सो गाइस, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, इस बार मैं लेके आया हूँ आपको iOS keyboard भी यूज़ करना होगा और उसके साथ ही आप लोगों को iOS emojis भी मिल जाएंगे। सो गाइस, मैं आपको वो ट्रिक इंस्टाग्राम पे भी शेयर करके दिखाऊंगा, तो बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो को एंड तक देखना। तो सबसे पहले आप लोग स्क्रीन पे देख ही सकते हो हमारा एंड्रॉयड कीबोर्ड कुछ इस तरीके से होगा, जो कि दिखने में बहुत ही ख़राब दिखता है। ख़राब मतलब बिल्कुल डल और ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं लगता है। लेकिन गाइस, जैसे ही मैं ट्रिक आपको बताऊंगा उसके बाद आपका भी कीबोर्ड कुछ इस तरीके से वर्क करेगा और कीबोर्ड के साथ साथ आप लोग देख सकते हो अंदर iOS emojis भी बिल्कुल सही तरीके से वर्क करेंगे। सो गाइस, कुछ इस तरह का कीबोर्ड करने के लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले गाइस, आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है ग्रीन एप्पल कीबोर्ड। जैसे ही आप लोग सर्च करोगे यहाँ पे फर्स्ट या फिर सेकंड होगा ग्रीन एप्पल कीबोर्ड, उसको सिंपल इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन में और सिंपली उसे ओपन कर लेना है। अब जैसे ही ओपन करोगे इनेबल सेटिंग का ऑप्शन आ जाएगा, उस पर सिंपली आपको टैप कर लेना है। तो सेटिंग में जाके आपको ग्रीन एप्पल कीबोर्ड को ऑन कर लेना है, उसके बाद ओके कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आपको स्विच इनपुट मेथड दिखाई दे रहा होगा, उस पर सिंपली आपको टैप कर लेना है। उसके बाद जैसे ही आप लोग ग्रीन एप्पल को सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे सिंपली आपका फिनिश्ड हो जाएगा। उसके बाद आप लोग देख सकते हो iOS का कीबोर्ड तो आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो गया है, तो मैं आपको चेक करके भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो iOS keyboard तो आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो गया है, लेकिन बात करें इमोजीज की तो यहाँ पे बिल्कुल सही तरीके से अभी भी इमोजीज वर्क नहीं कर रहा। तो इसके अंदर आप लोग iOS emojis कैसे ऐड कर सकते हो वो भी आप लोग ध्यान से देख लो। तो सिंपली आपको प्ले स्टोर पे चले जाना है और जेरफोन सर्च कर लेना है और यहाँ पे आपको फर्स्ट या फिर सेकंड शो हो रहा होगा, उसको सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। अब जैसे ही इंस्टॉल करोगे उसको ओपन कर लेना है, उसके बाद सिंपली ओपन कर लेना है। उसके बाद सिंपली एग्री का ऑप्शन आ जाएगा तो एग्री कर लेना है। उसके बाद ग्रांट का ऑप्शन आ जाएगा, उस पर सिंपली टैप करना है एंड सिंपली आपको ओके कर लेना है। उसके बाद अलाउ करने का आएगा तो आप लोग अलाउ कर देना है। उसके बाद कुछ भी करने की जरूरत नहीं। नीचे एक ऑप्शन शो हो रहा होगा डाउनलोड का, उस पर सिंपली टैप करना है। अब यहाँ पे आपको साइड में प्लस वाला आइकॉन शो हो ही रहा होगा, तो जैसे ही आप लोग प्लस वाले आइकॉन पे टैप करोगे तो यहाँ पे आप लोगों को iOS 16.4 का इमोजी का फाइल मिल जाएगा। अब आपको ये फाइल कहाँ से मिलेगा तो उसका लिंक आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा और टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में जैसे ही टैप करोगे हमारे टेलीग्राम पे चले जाओगे, वहाँ से आपको iOS 16.4 फाइल को डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही डाउनलोड करोगे सिंपली ये जेरफोन के अंदर आके यहाँ से आपको ऐड कर लेना है। अब जैसे ही यहाँ पे ऐड करोगे सिंपली उसके बाद ओके कर देना है। उसके बाद वो फाइल पे जैसे ही टैप करोगे नीचे अप्लाई का ऑप्शन आ जाएगा, सिंपली अप्लाई कर देना है और आपको उसके अंदर फर्स्ट वाला ऑप्शन है वहाँ पे सिंपली टैप कर लेना है। उसके बाद चेंज फॉन्ट का ऑप्शन आ जाएगा तो सिंपली चेंज फॉन्ट पे टैप कर लेना है और जैसे ही चेंज फॉन्ट पे टैप करोगे नीचे अप्लाई का ऑप्शन आ जाएगा तो सिंपली वहाँ पे टैप कर लेना है। उसके बाद ओके कर लेना है। अब जैसे ही ओके करोगे अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेना।
जैसे ही आप लोग फ़ोन को रिस्टार्ट करोगे तो आपके सामने एक मैजिक शो हो जाएगा। मैजिक मीन्स आपके फ़ोन के अंदर भी iOS 16.4 के इमोजी इंस्टॉल हो जाएगी। यकीन नहीं होता तो आप लोग खुद देख लो। तो जैसे ही मैं यहाँ पे इंस्टाग्राम पे टैप कर दे रहा हूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कीबोर्ड तो iOS का आ ही गया है, आप लोग देख सकते हो कितना कूल लग रहा है। उसके बाद जैसे ही इमोजी पे टैप करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हो मेरे सभी इमोजीज यहाँ पे iOS emojis के अंदर कन्वर्ट हो चुके हैं। तो कितना कूल लग रहा है गाइस। सो ये ट्रिक अप्लाई करना है, इसके अंदर तो iOS emoji 100% वर्क करेगी ही करेगी। फिर भी अगर आपके फ़ोन में इमोजी वर्क नहीं करे तो आप लोग हमारी ये दो वीडियो चेक कर सकते हो, वहाँ पे आप लोगों को कुछ ना कुछ इमोजीज के ट्रिक मिल जाएंगे और आपके फ़ोन के अंदर भी iOS emoji वर्क करेंगे। सो गाइस, वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर देना, कमेंट में बताना कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे लेके आओ और जाने से पहले सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।